तो चलिए बात करते हैं रिफाइनरी को लेकर अहम बैठक आज सीएम अशोक गहलोत करेंगे। रिफाइनरी की प्रगति की समीक्षा आचार संहिता के बाद कायम और काम करेंगे इस पर और कैसे आगे बढ़े इसे लेकर होगा पूरा रिव्यू। शाम 4 बजे सीएमओ में होगी बैठक। सीएस डीबी गुप्ता सहित आला अफसर यहां मौजूद रहेंगे। तो आज रिफाइनरी को लेकर अहम बैठक होने वाली है और इस बैठक की बात करें तो तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा की जाएगी। ये बैठक जो है शाम 4 बजे होगी और आचार संहिता के बाद काम को कैसे आगे बढ़ाया जाएगा इसको लेकर यहाँ पर चर्चा की जाएगी, इसे लेकर पूरा रिव्यू लिया जाएगा और शाम 4 बजे सीएमओ में ये बैठक होगी। तो सीएम अशोक गहलोत आज एक प्रगति समीक्षा बैठक करेंगे और ये बैठक जो है बेहद महत्वपूर्ण है और इस बैठक में तमाम तरह के मुद्दों को लेकर चर्चा भी की जाएगी। तो अब चुनाव खत्म होने के बाद, आचार संहिता खत्म होने के बाद काम को कैसे आगे बढ़ाना है इसको लेकर चर्चा की जाएगी और तमाम जो दिग्गज हैं वो भी यहां पर मौजूद रहेंगे। सीएस डीबी गुप्ता सहित आला अफसर इस बैठक में मौजूद रहेंगे। ये बैठक जो है शाम 4 बजे ये बैठक होगी, सीएमओ में ये बैठक होगी और सीएस डीबी गुप्ता सहित जो आला अफसर हैं वो इस बैठक में मौजूद रहेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी भारत दीक्षित हमारे साथ जुड़ गए हैं। भारत, इस बैठक को लेकर क्या जानकारी? तो अपने सहयोगी से अभी जानेंगे कि इस बैठक में क्या कुछ खास रहने वाला है। दरअसल ये बैठक जो है प्रगति समीक्षा को लेकर बैठक की जाएगी और चुनाव खत्म होने के बाद, आचार संहिता खत्म होने के बाद और जिस तरीके से लगातार हार को लेकर मंथन किया जा रहा था, सीडब्ल्यूसी की बैठक भी हुई थी, उसमें कई मुद्दों को लेकर चर्चा की गई थी, लेकिन अब ये जो बैठक होने वाली है, रिफाइनरी बैठक जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये बैठक शाम 4 बजे होगी सीएमओ में और सीएस डीबी गुप्ता बैठक में मौजूद रहेंगे और भी जो आला अफसर हैं वो भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। हमारे सहयोगी भारत दीक्षित हमारे साथ जुड़ गए हैं। भारत, इस बैठक को लेकर क्या जानकारी?
देखिए बिल्कुल चांदनी, आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज सीएमओ में 4 बजे एक महत्वपूर्ण बैठक है रिफाइनरी को लेकर लेने वाले हैं। उसको लेकर कल भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जो समीक्षा है वो यहाँ पर की थी और आज 4 बजे जब ये बैठक होगी तो उसमें तमाम जो अधिकारी है रिफाइनरी से जुड़ी हुई, चाहे संबद्ध विभागों से जुड़े हुए सभी अधिकारी है वो यहाँ पर मौजूद रहेंगे। हम तो रिफाइनरी अशोक गहलोत का बहुत पसंदीदा योजना यहाँ पर रही है। इसके बाद किस प्रकार से उसके परियोजना को समय पे यहाँ पर पूरा किया जाए, क्या क्या उसमें परेशानी आ रही है, उसको लेकर आज 4 बजे सीएमओ में बैठक है वो यहाँ पर बुलाई गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत फिलहाल अभी आवास में, कुछ देर के बाद वो सीएमओ के लिए रवाना होंगे, जहाँ पर अधिकारियों के साथ इसको लेकर चर्चा भी यहाँ पर की जाएगी। इससे पहले 3 बजे करीब जो सीएस है डीबी गुप्ता वो भी रिफाइनरी को लेकर जो अधिकारी है उनसे यहाँ पर चर्चा करेंगे। उसके बाद जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत 4 बजे रिफाइनरी को लेकर जब बैठक करेंगे तो इसमें बिंदुवार विवरण है वो यहाँ पर प्रस्तुत किया जाएगा। तमाम जो चीजें हैं परियोजना में किस तरह की अटकलें इसमें बीच में आ रही हैं, किस तरह की परेशानियां सामने आ रही हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद चाहते हैं कि इस परियोजना को समय पर पूरा किया जाए और उसी को लेकर आज किस प्रकार जो दिक्कतें यहाँ पर आती है उनको लेकर अधिकारी को दिशा निर्देशित है वो किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चाहते हैं कि इस परियोजना को समय पर और जल्द से जल्द पूरा किया जाए। जी सर।
बिल्कुल भारत, और इससे पहले जो भी बैठक हुई है उसमें हार को लेकर लगातार मंथन किया गया है, लेकिन आज जो ये बैठक होने वाली है और इसमें आपको बता दें कि किस तरीके से यहाँ पर ये जो बैठक हो रही है काफी महत्वपूर्ण ये बैठक जो है वो मानी जा रही है। और शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए भारत, और हमारे सहयोगी निर्मल हमारे साथ जुड़ गए हैं। निर्मल, अगर बात करें यहाँ पर तो ये बैठक जो है बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे पहले जो भी बैठक हुई है निर्मल यहाँ पर, उस बैठक में हार को लेकर लगातार मंथन किया गया है। इस बैठक में क्या कुछ खास रहने वाला है?
देखिए, अब तक चांदनी जो भी रिफाइनरी के ऊपर कवायद हुई थी वो भाजपा की वसुंधरा राजे सरकार के दौरान हुई थी। ये पहली और ऐसी औपचारिक आज समीक्षा बैठक है जिसमें कि गहलोत सरकार इसके ऊपर पूरा अपना जो फोकस है, उनका नजरिया है, वो पेश करने वाले है। रिफाइनरी को लेकर अभी तक करीब 1213 करोड़ रुपए के वर्क ऑर्डर जारी कर दिए हैं।
जी
टर्मिनल के लिए जो भूमि आवंटित थी उसकी लीज को भी आज इसमें फाइनल कर दिया जाएगा। आज की बैठक में किस तरह इसको लीज इसकी जारी की जाएगी। पचपदरा में जो मार्केटिंग टर्मिनल बनना है उसके भी टेंडर फाइनल हो जाएंगे और करीब 30 मेगावाट का जो पावर बैकअप प्लांट लगना है और 5 MGD पानी को जो रिफाइनरी की जरूरत होती है, उन तमाम चीजों को लेकर के आज की जो टास्क फोर्स की बैठक है उसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जब इसकी समीक्षा करेंगे तो ये तमाम चीजें फाइनल हो जाएंगी और करीब 2000 करोड़ रुपए के आज जो टेंडर हैं वो भी फाइनल हो जाएंगे। उसमें कैसे हैवी मशीनरी बाहर से बुलाई जानी है, कैसे उसको यहाँ पर इसको संस्थापित किया जाना है, उसको एग्जीक्यूट किस तरह से पूरे वर्क ऑर्डर उसका होगा। और बड़ी बात यह है कि 2022 का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं कि रिफाइनरी को धरातल पर 2022 तक आ जाए और 2022 के अंत तक उसमें प्रोडक्शन शुरू हो जाए। तो आज जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इसकी समीक्षा करेंगे तो इन तमाम पहलुओं पर चर्चा होगी और माना जा रहा है कि आज के बाद रिफाइनरी के काम में और तेजी आएगी। चांदनी,
बिल्कुल निर्मल, यहाँ पे बात करें रिफाइनरी को लेकर अगर बात करें तो काम में जिस तरीके की अटकलें आ रही थी, जो दिक्कतें आ रही थी, आज भी उनको खत्म किया जाएगा और काम को लेकर रिव्यू भी यहाँ पर लिया जाएगा।
निश्चित तौर पर चांदनी, देखिए कि क्रूड ऑयल का किस तरह से प्रोडक्शन है और चूंकि 9 मिलियन टन की हमारी जो रिफाइनरी है उसमें प्रोडक्शन कब तक होगा, 29 साल तक उसमें प्रोडक्शन होना है और उसके बाद भी अगर कमी पड़ती है तो बाहर से कच्चा तेल आयात किया जाएगा। उसके रिफाइनरी के लिए जो प्रोडक्ट की जो पाइपलाइन है उसके टेंडर डॉक्यूमेंट भी फाइनल कर दिए हैं, इंटरनल रोड्स हैं वो तैयार हो गए, हैवी व्हीकल्स उन पर आ जा सकते हैं, लोड बेयरिंग कैपेसिटी उनकी जांची जाएगी। तो तमाम जो पहलू हैं, 150 किलोमीटर लंबी प्रोडक्ट की पाइपलाइन भी डलनी है जो पचपदरा से सीधे गुजरात पोर्ट तक पहुंचेगी, 650 किलोमीटर लंबी क्रूड पाइपलाइन होगी। तो तमाम जो चीजें हैं, केयरपी के साथ किस तरह से इनका पैचअप रहेगा, किस तरह से समन्वय करेंगे, वो तमाम चीजें आज फाइनल हो जाएंगी और उम्मीद की जानी चाहिए कि अगले 2 से 2.5 वर्ष के अंदर रिफाइनरी पूरी तरह से तैयार हो जाएगी और 2022 के अंत तक उत्पादन शुरू कर दिया जाएगा। चांदनी,
बिल्कुल निर्मल, तो जिस तरीके से ये बैठक होने वाली है बेहद महत्वपूर्ण बैठक है और यहाँ पर अगर बैठक को लेकर बात करें तो यहाँ पर दिशा निर्देश भी दिए जाएंगे।
निश्चित तौर पर देखिए, पहले 3 बजे तो जो सीएस हैं डीबी गुप्ता वो बैठक लेंगे टास्क फोर्स की। उसके बाद 4 बजे जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बैठक लेंगे तो उसमें एचपीसीएल के सीएमडी हैं मिस्टर खुराना, वो भी उसमें मिस्टर सुराना, एमके सुराना, वो भी उसमें शामिल रहेंगे।
जी जी
एचपीसीएल मिस्टर we Shenoy जो उनके डायरेक्टर रिफाइनरी है वो भी उसमें, मिस्टर रामास्वामी वो भी उसमें शामिल रहेंगे।
जी
तमाम अधिकारी और जो भी एचपीसीएल रिफाइनरी का जो भी पूरा बोर्ड है वो उसमें मौजूद रहेगा और उसमें इस चीज को फाइनल आज कर लिया जाएगा कि अब भविष्य में जितने भी टेंडर हैं उन पर तेजी से अर्थवर्क शुरू कर दिया जाए, ताकि अगले 1.5 से 2 वर्ष के अंदर रिफाइनरी की जितनी भी जो बियरिंग कैपेसिटी है वहाँ की जो हैवी मशीनरी वहाँ आनी है वो तमाम वहाँ पर आ जाए और लास्ट ईयर जो बचेगा 2022 उसके अंदर उनके संस्थापन की प्रक्रिया शुरू हो जाए।
जी
तो निश्चित तौर पर अहम बैठक है और माना जा सकता है कि राज्य सरकार का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है। जिस तरह से जिस दिन ये प्रोजेक्ट पूरा होगा उसके बाद सरकार को सालाना 30,000 करोड़ रुपए से ज्यादा राजस्व सिर्फ रिफाइनरी से मिलेगा। तो निश्चित तौर पर ड्रीम प्रोजेक्ट और उम्मीद की जानी चाहिए कि आज इस प्रोजेक्ट को लेकर के जो तमाम जो रिक्वायरमेंट है उनको हरी झंडी मिल जाएगी।
बिल्कुल निर्मल, तो जो तमाम तरह की अटकलें थी, जो रुकावटें आ रही थी, उनको आज दूर कर दिया जाएगा और काम में अब तेजी देखने को मिलेगा। निर्मल, आप इस खबर पर नजर बनाए रखिएगा, हम और भी अपडेट लेते रहेंगे। शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए निर्मल।